जय श्री कृष्णा। आपका मेरे चैनल Mahkar Sansar में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं ईश्वर से यही कामना करती हूँ कि आप खुश रहें, आपके घर की सुख शांति और समृद्धि हमेशा बनी रहे और भगवान का ढेर सारा आशीर्वाद आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि सभी के कुल देवी देवता जो हैं वो अलग क्यों होते हैं और उनकी पूजा हमें क्यों करनी चाहिए और वो कौन से चार उपाय हैं जिनसे हम अपने कुल देवी देवता को मना सकते हैं अगर वो रुष्ट हो गए हैं या नाराज़ हो गए हैं, और कैसे हम संकटों से मुक्ति पा सकते हैं। देखिए, हमारे भारत में ना बहुत सारे तरीके के लोग रहते हैं, जाति के लोग रहते हैं। इनमें कई समाज और जाति के अनुसार अलग-अलग देवी देवताओं की जो है वो पूजा की जाती है। इस समाज या फिर जाति में कुल देवी और देवता की पूजा होती है। इसके अलावा पितृदेव भी होते हैं। और हमारे धर्म में लोग हजारों वर्षों से जो है ना वो कुल देवी और देवता की जो है वो पूजा करते आ रहे हैं। किसी का जन्म हुआ हो, शादी हो या कोई भी कुछ भी कोई मांगलिक कार्यक्रम अगर घर में हो रहा है तो कुल देवी या देवताओं के स्थान पर जो है जाकर के पूजा करने का रिवाज होता है। और कभी एक दिन ऐसा भी होता है जब कुल के सभी लोग जो हैं वो अपनी देवी देवताओं के स्थान पर जाकर इकट्ठा होते हैं। जिन लोगों को अपने कुल देवी या देवता के बारे में मालूम नहीं है या फिर वो किसी वजह से भूल गए हैं, देखा जाए तो कुल देवी और देवताओं को जो है वो पूजने के पीछे एक गहरा रहस्य है जो बहुत ही कम लोग जानते होंगे। तो चलिए जानते हैं कि सभी के कुल देवी देवता अलग क्यों होते हैं और उन्हें क्यों पूजना चाहिए। इसका जो आंसर है वो ये है कि कुल ना अलग-अलग होते हैं तो स्वाभाविक है कि कुल देवी देवता भी अलग-अलग ही होंगे। हजारों वर्षों से अपने कुल को संगठित करने और संरक्षित करने के लिए ही कुल देवी और देवताओं को एक स्थान पर स्थापित किया जाता है। उनका एक मंदिर बनाया गया होता है, एक छोटा सा उन्हें स्थान दिया गया होता है। यह स्थान उस वंश या कुल के लोगों का जो है वो मूल स्थान होता है। ये रूट्स होते हैं। बहुत से लोग जो गांव से जुड़े होते हैं उन्होंने देखा भी होगा, उनके खेतों में, उनके घरों में उनके कुल देवी देवताओं का छोटा सा मंदिर होता है जिसमें वो जब भी कुछ भी शुभ कार्य होता है तो वो वहाँ ज़रूर जाते हैं, दिया जलाते हैं। पहले के समय में देखिए, मंदिर से जुड़े व्यक्ति के पास एक बड़ी सी पोथी होती थी जिसके पास उन लोगों के नाम, पते, गोत्र ये सब लिखे होते थे। तो आपको अगर ये सब याद ना हो कि आपके परदादा या परदादा के परदादा का नाम अगर आपको पता नहीं हो तो उन तीर्थ पुरोहितों के पास आपके पूर्वजों के नाम लिखे होते थे। इससे आप अपने वंश वृक्ष से जो है वो जुड़े रहते हैं और आपको पता चलता है कि आपके कौन आपके वंशज हैं और कौन लोग हैं जो आप आपके जिनसे आपकी जड़ें जुड़ी हुई हैं। अब फिर से समझें कि जो प्रत्येक जो हिंदू परिवार है वो किसी ना किसी देवी देवता या ऋषि के वंशज हैं या ऋषि मुनियों से जो हैं वो संबंधित हैं। तो उनके गोत्र से पता चलता है कि वो किस वंश से जुड़े हुए हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति है, उसका जो गोत्र है वो भारद्वाज है, तो वो भारद्वाज ऋषि की संतान है, मतलब उनके वंश हैं, उनका वंशज हैं, उनके वंश कुल से वो चले आ रहे हैं। तो इस प्रकार हमें भारद्वाज गोत्र के जो लोग हैं वो सभी जाति और समाज में आपको मिल जाएंगे, जगह-जगह आपको मिल जाएंगे। तो इसके अलावा किसी भी कुल के पूर्वजों या फिर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो घर के बड़े लोग होते हैं, वो अपने अनुसार जो है वो कुल देवी या कुल देवता का चुनाव कर लेते हैं और उन्हें पूजित करना शुरू कर देते हैं। उसके लिए वो क्या करते हैं, एक छोटा सा निश्चित स्थान दे देते हैं, उस पर एक मंदिर बनवा देते हैं जिससे उनका कुल जुड़ा रहे और वहाँ से उनकी जो है वो उनके कुल की, उनके कुल के लोगों की रक्षा होती रहे। कुल देवी या देवता कुल या वंश की रक्षा देवी देवता होते हैं। बेसिकली वो आपके परिवार की रक्षा करते हैं जो देवी देवता होते हैं। और ये घर परिवार या वंश परंपरा में सबसे पहले पूजे जाने वाले देवी देवता होते हैं। इसीलिए प्रत्येक कार्य में इन्हें याद करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इनका प्रभाव जो है ना वो इतना महत्वपूर्ण होता है, इतना ज़्यादा होता है कि यदि ये नाराज़ हो जाएं तो हनुमान जी के अलावा कोई देवी या देवता इनके दुष्प्रभाव या इनके नुकसान को जो है ना वो कम नहीं कर सकता है, रोक नहीं सकता। ऐसे बहुत सारे परिवार हैं जिन्हें अपने कुल देवी या देवता के बारे में कुछ भी नहीं पता है। ऐसा इसलिए है कि उन्होंने कुल देवी देवताओं के स्थान पर जा, जाना छोड़ दिया है, उनकी पूजा बंद कर दी है, लेकिन उनके पूर्वज और उनके देवी देवता उन्हें देख रहे हैं। देखिए, कभी-कभी मुश्किल भी होती है, कभी-कभी मजबूरी होती है कि लोग शिफ्ट कर जाते हैं, दूर-दूर शहरों में चले जाते हैं अपने नौकरी के लिए और नहीं वापस जा पाते, वो नहीं पूजा कर पाते, उनको पता भी नहीं होता है, उनकी गलती भी नहीं होती है, लेकिन फिर भी अनजाने में वो अपने देवी देवताओं को भूल जाते हैं। लेकिन देवी देवता या जो कुल देवी देवता होते हैं वो कभी भी अपने वंश के बच्चों को नहीं भूलते। ऐसा भी देखने में आया है कि कुल देवी देवता की पूजा छोड़ने के बाद जो है कुछ वर्षों तक तो कोई विशेष परिवर्तन नहीं होता, कुछ नहीं होता, लेकिन जब देवी देवताओं का सुरक्षा चक्र हटता है परिवार के ऊपर से तो परिवार में घटनाओं और दुर्घटनाओं का योग शुरू हो जाता है, सफलता रुकने लगती है, गृह कलेश और अशांति ये सब जो है वो शुरू हो जाते हैं और वंश आगे नहीं चल पाता। तो चलिए अब जानते हैं उन चार उपायों के बारे में। अगर आपके जो कुल देवी देवता हैं वो आपसे रुष्ट हो गए हैं, नाराज़ हो गए हैं, तो उनको कैसे मनाएं और संकटों से मुक्ति कैसे पाएं। जैसा कि मैंने आपको बताया, जब भी घर में किसी का जन्म हो, कोई शादी हो या कोई भी एक अच्छा मांगलिक कार्यक्रम हो, तो कुल देवी या देवताओं के स्थान पर जाकर जहां भी आपने उनको स्थापित किया है वहां उनकी पूजा की जाती है या उनके नाम से स्तुति की जाती है। कुल देवी की कृपा का अर्थ होता है कि सौ सुनार की और एक लुहार की। बिना कुल देवी की कृपा के किसी के कुल का वंश ही क्या, कोई नाम यश कुछ भी आगे नहीं बढ़ सकता। इसलिए कुल देवी और देवता के लिए आप प्रतिदिन सुबह और शाम उनका भोग निकालें, उनके नाम का उच्चारण करें। नाम नहीं याद हो तो आप स्थान का ही उच्चारण कर लें, जैसे कि जलालाबाद वाली कुलदेवी। और अगर आपको स्थान का नाम भी आपको याद नहीं है, आपको कुछ याद नहीं है, तो हे कुलदेवी माता या हे कुलदेवता आपकी सदा विजय हो, दुर्गा माता की जय हो, भैरव महाराज की जय हो, आप ऐसा करके भी उनकी स्तुति कर सकते हैं। देखिए, एक ऐसा भी दिन होता है जब कुल के सभी लोग जो हैं वो जहाँ पे आपने देवताओं को स्थापित किया है वहाँ पर सब लोग इकट्ठा होते हैं, उनकी पूजा करते हैं। और जिसे ये नहीं याद है वो भैरू महाराज और दुर्गा माता के मंदिर में जाकर उनके नाम का भोग चढ़ाएं और उनकी पूजा करें, तो इससे भी वो जो रुष्ट हो गए हैं आपके कुल देवी देवता वो मान जाते हैं। कुल देवी या देवता के स्थान पर जाकर आपको क्या करना है, एक साबुत नींबू लें, उसको अपने ऊपर से 21 बार वार दें और उसे दो भागों में काटकर एक भाग को दूसरे भाग की दिशा में, जी हाँ, एक भाग को आपने दूसरे भाग की जो दिशा है ना उस उसकी तरफ आप उसको फेंक दें और दूसरे भाग को पहले दिशा की तरफ फेंक दें। तो इसके बाद कुलदेवी या देवता से क्षमा याचना करें कि और अच्छे से पूजा पाठ करें या करवाएं और सभी को जो है वो दान दक्षिणा भी दें। तो चलिए चौथा उपाय जान लेते हैं। कुल देवी देवता की पूजा करते समय आपको शुद्ध देसी घी का दिया जलाना है, धूप, अगरबत्ती, चंदन और कपूर आपको जलाना चाहिए। साथ ही प्रसाद के रूप में भोग भी लगाना चाहिए। कुल देवता को चंदन और चावल का टीका अर्पण करते समय ध्यान रखें कि जो चावल आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो टूटे हुए ना हो, वो खंडित चावल ना हो। कुल देवता को हल्दी में लिपटे हुए पीले चावल पानी में भिगोकर आपको उनको चढ़ाना चाहिए, तो ये बहुत शुभ माना जाता है और रुष्ट देवी देवता कुल देवता मान जाते हैं। पूजा के समय पान के पत्ते का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। इसके साथ आप क्या करें, सुपारी ले लें, लौंग ले लें, इलायची ले लें और गुलकंद, ये सब भी आप उनको चढ़ा सकते हैं। कुल देवी या देवता को फूल चढ़ाते समय आपको उन्हें अच्छे से साफ कर लेना चाहिए, धो लेना चाहिए। सभी देवी देवताओं की पूजा जिस तरह सुबह शाम की जाती है उसी तरह कुल देवी और देवता की पूजा भी आपको रोज़ करनी चाहिए, उनके लिए दीपक भी आपको रोज़ जलाना चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप ये सब करेंगे तो आपके जो रुष्ट देवी देवता हैं, जो कुल देवता हैं, वो नाराज़ नहीं होंगे और वो मान जाएंगे और आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको कुल देवी देवताओं से जुड़ी हुई पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि समय-समय पर आपके पास हमारी नई-नई जानकारियाँ पहुँचती रहें। तो चलिए मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। जय श्री कृष्णा।